हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना निजूज प्रदेश में हर वर्ग बीजपी की सरकार से पारेशान है और अब वक्त आ गया ही कि बीजपी की सरकार को उखाड फेंके टिकट बटवारे पर कुमारी शेलजा ने कहा कि जल्द ही प्रतियाशियों की टिकटों का बटवारा हो जाएगा उन्होंने कहा कि लोगों में चुनाव को लेकर उच्सा है और लोगों का ये उच्सा कॉंग्रेस के पक्ष में होगा मुए पूर्व मुक्य मंतरे बोपेंदर सेंग उड़ा ने कहा कि कॉंग्रेस में शामिल होने के लिए कई बड़े नेता लाइन में है उन्होंने कहा कि जब से श्यल्जा और मुझे प्रदेश में नई जिम्मेदारी मिली है लोगों के उम्मीदे बढ़ गए हैं उन्होंने कहा कि दस की दस लोग सबस्षित्र में हम दोनों गए हैं और लोग कॉंग्रेस को दोबारा सत्ता में लाना चाहते हैं उन्होंने कहा अब तक जो घोशना हैं उन्होंने की हैं वो कॉंग्रस के चुनावे घोशना पत्र में शामिल की जाएंगी बहुत बड़ी प्रोग्राम कहा अब बहुतों से लोग इंतजार कर रहे थी और बहुत उत्सा है और सभी लोगों में हमारे वर्कर 9 के 9 हल्कों से हाई और उनका उत्सा देखकर मुझे पूरा विश्वास है कि रो तक की 9 के 9 सीटें कॉंग्रिस पार्टी जीते हैं हमारी पूरी तयारी है जमीन पर हमारी तयारी है हम यह हवाबाजी में विश्वास नहीं करते जिस तरह से भारतिय जंता पार्टी इनकी सरकार हर तरह से अपने बैसे का दुरूप योग करते हुए लोगों के बीच में जो यह प्रोपगंडा दिखा रहे हैं हमारा उसमें विश्वास नहीं है हमारा विश्वास जमीन के काम पर है और हमारे वरकर पूरी तरह से पांच साल से मेहनत कर रहे हैं और अब वरक्त आ गया है इनका तक्ता पलट जाएगा प्रियर में गए हैं दस पारलेमेंटी चेत्र हम कवर कर चुके हैं जो भारी जोश और जो समर्थन मिल रहा है उससे साफ जाए रहे हैं जी लोग इस सरकार से विमुक हैं और कॉंगरस भी ओर देख रहे हैं कॉंगरस से सरकार बनाए जा रहे हैं दोजार पांच का मारा घोशना पतर देखो, दोजार नौ का देखो, कोई भी नहीं आरेंका दोजार चौदा का भार्टे जिम्ता पार्टी का देखो, एक रिवाज़ा पूरा निके हैं एचलपी अध्यक्ष गोपाल कांडा महराजा अगरसेन प्राकरतिक चिकत साले योग पीट पहुँचे जहां लोगों ने उनका स्वागत करते वे अभी नंदन व्यक्त किया इस दोनान एचलपी अध्यक्ष गोपाल कांडा ने प्राकृतिक चिकित्साले का वलोकन किया और डॉक्टर्स और पूरे स्टाफ की काम की तारीफ करते हुए एचलपी अध्यक्ष गोपाल कांडा ने सभी की पीट थप थपाई वह उन्होंने कहा कि लोगों को प्राकृतिक चिकित्सा को अपनाना चाहिए उन्होंने कहा कि मेरा राजनीती में आने का ये कही मकसद है कि मुझे लोगों की सेवा करनी है और लोग हित्मे काम करना ही हमारा उद्देश्य है HLP अद्वक्ष गुपाल कांडा ने कहा कि ऐसे असंसकार हमें पता से मिले हैं सचाई तो यही है कि इस के साले हो गुफ कार गुंद लिंक्त देख रहा हैं बहुत सुंबर तरीके से इसको जलाने वालें चुछिट व्ल्केश से जो सब्थी को बहुत बहुत दखनेवाद कि आप इसने के तझन below है और समाज के लोग इसकी जो सेवा कर रहे हैं सारे महारा जांकर सेंट फ्राकेश्ट के साले के सभी वडारेकारियों को सभी सांसियों को मैं बहुत बहुत धन्यवा देता हूँ मिदान समद चुनाव के घोशना और अचार सहिता लागू होने के बाद प्रदेश के तमाब उपायोगतों को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये पार्दुर्शिता के साथ चुनाव करवाने के लिए दिशा निर्देश जाड़ी किये गए इसी कड़ी में फरेदबाद के सेक्टर बारा के जिप्टी कमिशनर भी आला अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के दोरान मौझूद रहे जले में चुनाव के तैयारियों को लेकर अपनी रिपोर्ट पेश की मौई पत्रकारों से बाचीत में जला उपायोक ततुद दिवेदी ने बताया कि परेदबाद प्रशाशन चुनाव करवाने के लिए पूरी तरह से तैयार है और अधिकारियों को शेत्रवाइस जिम्मेदारिया सौब दी गई है और सभी तरह की तैयारियां अलग अलग तरह से कर ली गई है इसमें हमारा मुख्य अभी काम रहेगा कि चुकि अचार सिंगता आज ही लगी है तो कैसे हम मौडल कोड अफ कंड़क्ट की पालना करें ज्यादा से ज्यादा बैनर, पोस्टर, वोडिंग तुरंद प्रभाव से हम लोग अटा रहे है और कहीं से भी कोई शिकायत आ रही है कि फ़ला जगे से नहीं अटे है तो उस पे इमिजेट अक्शन ले रहे हैं और 24 गंटे के अंदर मैं कोशिश कर रहा हूं कि पूरा जिला जो है वो बैनर, पोस्टर और वोडिंग फ्री हो जाए और MCC के Model Code of Conduct के और भी जो हिदायते हैं वो गिलकुल Letter और Spirit में फालो की जाए परेड़ा में चुनाव के तारीखों का आयलान हो गया है, बगुल बच गया है, तैयारिया पूरी है सिर्फ राजनेताओ की ही नहीं बलकि प्रशाशन भी पूरी तरस तैयार है तैयारी फरेड़ाबाद में भी प्रशाशनीक तोर पे दिख रही है DC ने अधिकारियों को निस्पक्ष और पारदर्शी चुनाव कराने के लिए नरदेश दे दिये है अधिकारियों को जम्यदारी स्वाप दी गई है ड्यूटी लगा दी गई है और अधिकारी अब तैनात नजर आ रहे है चुनाव के लिए फरेड़ाबाद प्रशाशन पूरी तरह से तयार है इस उदेश्य के साथ की शान्ती पूरवक निस्पक्ष और पारदर्शी चुनाव परेड़ाबाद में करवाएंगे डी सी ने निर्देश दिये है तो चुनाव के लिए प्रशाशन तयार दिव्यांग मद्दाताओं के लिए दिव्यांग प्रहरी वॉलन्टियर लगाए गए पैसे और शराब का इस्तेमाल रोकने के लिए किये गए पुखता प्रबंद फरिदाबाद प्रशाशन ने 18 फ्लाइंग स्कुआइड टीम बनाई है प्रदाइन सब्चुनाव के लिए प्रिदाबाद प्रशाशन ने पूरी तैयारी कर ली है फरिदाबाद में मत्दाताओं के संक्या 14,92,234 है फरिदाबाद में 5841 दिव्यांग मत्दाता है फिल और एक क्रिटिकल बूथ चिन्हित दिव्यांग मत्दाताओं के लिए दिव्यांग प्रहरी वॉलंटियर लगाए गए पैसे और शराब का इस्तेमाल रोकने के लिए किये गए है पुक्ता प्रबंध ये फरिदाबाद में चुनाव के लिए प्रशाशनिक तैयारी ग्राफिक्स के जरी आपको दिखा रहे हैं प्रशाशन ने अठार अफ्लाइंग स्कुआर टीम बनाई है एक बार फिर से ये ग्राफिक्स आपकी टीवी स्क्रीन पर विदान सबद चुनाव की तारिकों के आलान के बाद प्रदेश में निस्पक्ष और सफल चुनाव की तैयारियों पर भी जोर दिया जा रहा है इसे कड़ी में पलवल जिला निर्वाचन अधिकारी ने जानकारी देते हुए कहा कि विदान सबद चुनाव के लिए सभी तैयारिया की जा चुकी है उन्होंने ये भी बताया कि मतदान के लिए डिस्ट्रिक एलेक्शन मैनेजमेंट प्लान तैयार किया गया है इसके तहट जिले की तीनों विदान सबद शेत्र पलवल होडल और हतीन में मौडल बूथ एक सखी बूथ और एक दिव्यांग बूथ बनाए जाएंगे साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि इन कारियों के लिए संबंदित अधिकारियों को ट्रेनिंग दी गई है और संबंदित नोडल अधिकारी नियोक तो कर दिये गए है जला निर्वासुन अधिकारी ने बताया कि EVM और विविपैट मशीन की चेकिंग कर ले गई है और साथ ही मतदाताओं को मतदान के प्रतिजागरू करने के लिए भी कारिकरम चलाए जाएंगे विदान सभाग शेत्र के अंदर दो मॉडल बूट बनेंगे एक सखी बूट बनेगा और एक दिव्यान बूट बनेगा एक नया टर्म पिछले कुछ सालों के अगर बहुत पापलर हुआ है एलक्शन कमिशन की और अगर चुनाव की मशिनरी की अगर बात करें तो सब्सक्राइब की तरफ से डारेक्शन सें कि सभी जिले के सभी भागों को चेक किया जाए और वहां पर अगर किसी भी तरह की चीज पाई जाती है कि किसी भोटर विशेश को भी अगर थ्रैट है तो उसको उसके उपर भी नजर रखी जाए जैसा कि मैंने पहले भी बताया इस बात के लिए पूरा जो हमारा मजिस्टीर से या पूरी एकले स्पोर्स है वो अपने पने सोर्सी से पूरी मेर्टिक पर लगे में है और इसके आरो हमारे श्री बत्तल बतिस्ता है जो की स्ट्रीम या रुकेंगे छोड़े से ब्रेक के लिए प्रदेश में चुनावी तारिखों का एलान हो चुका है और अचार सहीता भी लागू की जा चुकी है जिसके चलते नगर परिशद हरकत में आ गया और नगर परिशद ने शेहर में लगे होडिंग बैनर और पोस्टर्स साथ ही साइन बोड को उतारने के लिए भियान शु कि जाएगी नगर परिशद दवारा अपनी साइट्स जो निर्दाद की गए उस पर भी जो भी पॉलिटिकल वोडर ओर्डिंग और बेनर लगे होए दे वो सब उत्रवाजिये गए हैं कल उत्रवाजिये और आज भी हमाई टीम उतार पर रही है विजान सबाचुनाव के मंदेनेजर प्रशाशन पूरी तरह से तैयारों में जूट चुका है चुनावी तैयारीों में जूटे करनाल के जिलान रुवाचोन अधिकारी विनेप्रताप सिंग ने बताया कि मतदाता और उमिदवार को चुनाव के दोरान कोई दिकत ना हो इसके लिए जिला प्रशाशन पूरी तरह से तैयार है डीसी ने बताया किसी विजल पोटल से आदर्श अचार सहीता के चौकसी रखी जाएगी जिस पर किसी भी तरह के अचार सहीता का उलंगन होने पर मिली शिकायत का 90 मिनिट में निप्टारा किया जाएगा वह इस बार के चुनाव में आयो की ओर से सिंगल प्लास्टिक के स्तेमाल पर पूर्ण प्रतिबंद लगाया है अगर कोई उमिदबार प्लास्टिक के चुनाव प्रचार समगरी बनाता है तो उसकी प्रचार समगरी जब्त कर ली जाएगी जिसमें जो भी तयारिया एक निश्पक्ष पेर ट्रांसपेरेंट चुनाव कराने के लिए किसी भी परशासन के द्वारा की जाती है करनाल जिले में फूंट की गई हैं और सभी पांचों विधान सभाओं के रिटर्निंग अधिकारी अपने छेत्रों में मॉडल कोड अफ कंडक्ट की एंफोर्समेंट के लिए तक पर हैं जो कल से लागू हुआ है उसमें सभी कैंडिडेट्स और पॉलिटिकल पार्टीज को भी हिदायत हमारे द्वारा भीजी गई है ताकि सभी को एक फ्री फेयर और लेवल प्लेइंग फील्ड मिले हरेना स्टाफ सेलेक्शिन कमिशन की परिक्षा का इस दूसरा दिन है यमुना नगर के एचसे सी परिक्षा सेंट्र में दूर दूर से आकर परिक्षार्थी परिक्षा दे रहे हैं हलंकि जोरान बाहर से आये परिक्षार्थियों को काफी परिक्षानियों का सामना करना पड़ा दरसल बसों में भारी भीड के चलते कई परिक्षार्थियों को बस नहीं मिली, वह पतेहबाद में भी कुछ ऐसी ही तस्विर दिखाई दी, जहां परिक्षार्थियों के लिए बस सेवा मुसीबत बन गई, परिक्षार्थियों को मजबूरी में बसों की छतों पर चड़कर और बसों की गेट पर लटक कर सफर कर बिवानी में ChSassaC की परिक्षा देने आये परिक्षार्थिओं को भी कुछ हैसे ही समस्तियाओं से दोचार होना पड़ा बिवानी में एक कोचिंग सेंटर ने परिक्षार्थिओं को सोथा मुहया कराने के लिए 800 रुपे तो लिए लेकिन जब परिक्षार्थी कोचिंग सें सब्सक्राइब पुलिस ने मौके से डीजे और आवैज शराब को भी कब्जे में लिया वहीं पुलिस ने पार्टी का संचालन करने वाले फार्म हाउस माले के खिलाब किसी तरह की कानूनी कारवाई नहीं की है फिलाल पुलिस ने गिरफतार आरोपियों को लेकर मामला दर्श कर लिया है अपका जिला आपकी खबर में फिलाल यही रुकेंगे देखते रहे है हरे आना जूस नमस्कार झालन कर सकते हैं झालन कर झालन कर सकते हैं